हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि जब हमारा बच्चा बहुत ज़्यादा गुस्से में होता है या बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा हो जाता है, बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो जाता है, तो हम उसके साथ कैसा व्यवहार करें। आजकल पेरेंट्स बहुत परेशान होते हैं कि उनके बच्चे बहुत ज़्यादा ज़िद्दी होते जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा उनको गुस्सा आता है और वो इस रीज़न को उसका ज़िम्मेदार वो खुद मानते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। आजकल का वातावरण ऐसा है कि बच्चा दिन प्रतिदिन ज़िद्दी होता जा रहा है, क्योंकि अब एकल परिवार हो गया है, उतना प्यार दुलार बच्चे को नहीं मिल पाता है जो पहले ज्वाइंट फैमिली में मिल जाया करता था उसे। यही कारण है कि बच्चा दिन प्रतिदिन ज़िद्दी होता जा रहा है। तो उसकी ज़िद को, उसके गुस्से को कम करने के लिए हम कुछ टिप्स अपना सकते हैं जिससे उसके गुस्से को हम कम कर सकते हैं। जब बच्चा गुस्से में हो या किसी चीज़ के लिए ज़िद करता हो तो आप भी उसे गुस्से में आके ना समझाया करें, क्योंकि एक पुरानी कहावत है कि जब गुस्सा तेज़ होता है तो इंसान बहरा हो जाता है। तो बहुत पेरेंट्स होते हैं कि बच्चा जब किसी चीज़ के लिए गुस्सा करता है, ज़िद करता है, तो पेरेंट्स भी गुस्से में उसको समझाने लगते हैं। उस समय उसके समझ में गुस्से वाली बात कुछ नहीं आती है। हाँ, आप उसको डांट सकते हैं, आप उसको दो झापड़ मार भी सकते हैं। डांट मार के आप कुछ दिनों के लिए, कुछ टाइम के लिए उसको कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन धीरे धीरे आपको खुद लगेगा कि मेरा ये जो कंट्रोलिंग पावर था, जो मैं डांट के उसको सम, समझा लेता था, वो भी अब धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है। तो ऐसा ना करके आप जब भी बच्चा आपके पास किसी चीज़ के लिए ज़िद करके आता है और आपको लगता है कि ये ज़िद गलत है, ये ज़िद इसकी नहीं पूरी करने लायक है, तो आप पहले खुद को शांत करिए, पानी पीजिए, अपने को शांत करके तब बच्चे के पास जाइए।